Hello एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ZifiTurboTablet के बारे में, जो कि इस टैबलेट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा जो भी क्रिटिकल या सीरियस इन्फेक्शन होते हैं उन सभी पर्पज़ों में ZifiTurboTablet का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं ZifiTurboTablet का कौन-कौन से रोगों में यूज़ किया जाता है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, क्या डोज है, इसमें जो कॉम्बिनेशन है उनका क्या काम है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं ZifiTurboTablet, जो कि 10 टैबलेट की पैकिंग होती है और 600 mg की पैकिंग होता है। हर एक टैबलेट आपको 600 mg available हो जाता है। इसके साथ ही साथ ये आपको 325 से 320 रुपये की प्राइस में 10 टैबलेट की पैकिंग और FDC company की बनाई हुई यह मेडिसिन मिल जाती है। अब बात करते हैं ZifiTurboTablet में क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें एक ही कॉम्बिनेशन है जो कि Linezolid हर एक टैबलेट में 600 mg available हो जाता है। बात करें Linezolid कौन से ग्रुप से बिलोंग करता है, तो यह एक तरीके का एंटीबायोटिक और एंटीबैक्टीरियल, इसके साथ ही साथ ऑक्साजोलाइडिनोन क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। बात करें Linezolid का कौन-कौन से पर्पजों में इस्तेमाल किया जाता है, तो यह बहुत ही ज़्यादा जो सीवियर इन्फेक्शन होते हैं उन सभी पर्पजों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि लंग्स इन्फेक्शन होता है, निमोनिया की शिकायत होती है, स्किन से जुड़ा हुआ किसी प्रकार का रोग होता है, सॉफ्ट टिश्यूज बीमारी होती है, उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ ब्लड से जुड़ा हुआ किसी प्रकार का इन्फेक्शन होता है, किसी भी इन्फेक्शन में ब्लड की से जुड़ा हुआ कोई समस्या होता है तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। इसके अलावा इसे या किसी प्रकार की जो सीवियर इंजरी होती है, जख्म होता है, वह नहीं भर पाता है तो उनको यह भरने में इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ थ्रोट इन्फेक्शन होता है, थ्रोट से जुड़ी किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो उन सभी पर्पजों में भी इसे दिया जाता है। इसके साथ ही साथ यह नर्वस सिस्टम के कंडीशनों में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा एक्यूट पल्मोनरी एग्जर्वेशन में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। सांस से जुड़ी कोई समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ प्रोस्थेटिक जॉइंट इन्फेक्शन होता है तो उन सभी पर्पजों में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा सेप्टिक अर्थराइटिस की समस्या होती है, यूटीआई इन्फेक्शन होता है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है, उन सभी पर्पजों में इस्तेमाल करते हैं। ट्यूबरक्लोसिस के कई कंडीशनों में भी इसे दिया जाता है। इन सभी पर्पजों में इसे इस्तेमाल करते हैं। यह एक तरीके का एंटीबैक्टीरियल बैक्टीरियल इन्फेक्शन को क्योर करने वाला मेडिसिन है, जो कि इसका इस्तेमाल मल्टीपल पर्पजों में इस्तेमाल किया जाता है। डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार और पेशेंट की क्या कंडीशन है उन सभी पे डिपेंड होकर के इस दवा को प्रिस्क्राइब करते हैं। यह बहुत जल्दी रिकवरी करने में मदद करता है। यह मेडिसिन, इस मेडिसिन को लिमिटेड टाइम तक ही इस्तेमाल किया जाता है, जो कि यह एक तरीके का डॉक्टर के देख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद इस्तेमाल किया जाने वाला यह मेडिसिन है। जितने दिनों तक आपको यह मेडिसिन बताया गया है उतने ही दिनों तक इस मेडिसिन को इस्तेमाल करें। इससे ज़्यादा आप इसका ना ओवरडोज लें, ना ही बिना बताए इस दवा को छोड़ें। जितने दिनों तक आपको बताया गया है उतने दिन आप इसे जरूर इस्तेमाल करें। बात करें इस दवा का क्या डोज है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थ कंडीशन, आपका वेट क्या है, उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। इसीलिए आपको इसका डोज का डॉक्टर के देख रेख में ही कंफर्मेशन करें। क्या साइड इफेक्ट हो सकता है? अगर सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, भूख न लगना, चक्कर आना, बहुत ज़्यादा नींद आना, इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकता है। किसे नहीं लेना है? Pregnant lady, breast feeding mother, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें और करते हैं तो डॉक्टर की देख देख में करें। तो यही था ZifiTurboTablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.